नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 26 फरवरी 2024 के बारे में। 26 फरवरी 2024 का ये दिन आप सभी के जीवन में क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कैसे आप अपने इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगी और किस तरह से आप अपनी एनर्जीज को और ज़्यादा अपने लिए फ़ायदेमंद रख सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं बर्थडेज के बारे में। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगलिंग ईयर रह सकता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है और इसी के साथ साथ मेहनत के परिणाम भी सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट लेकर के नहीं आते, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। इस वजह से पूरी तरह से प्लान करके चलिए, बैकअप रख के चलिए और डिसिप्लिन मेंटेन करके चलिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो आप सभी काफ़ी ज़्यादा परेशानी महसूस करेंगे। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। उम्मीद करूंगा कि आप सभी आने वाले साल के लिए पूरी मेहनत करें और अपने साल को अच्छा निकालने का हर संभव प्रयास करते हुए नजर आएं। अब बात करते हैं यहाँ पर कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए, राशि में यहाँ पर बात कर ली जाए तो सबसे पहले मेष राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि और मकर राशि के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। नंबर्स में नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार और नंबर आठ के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फ़ाबेट्स में देखा जाए तो अल्फ़ाबेट्स में C, D, F, M, N, S और वी आप सभी को अच्छे फायदे मिलते हुए दिखाई देते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर हम आज का दिन क्या कुछ विशेष यहाँ पर लेकर के आ रहा है, दिन आखिर जाना कैसे वाला है। देखिए, सबसे पहली चीज आज के दिन में अगर गर्भवती महिलाएं हैं, अगर आप किसी भी, अ, इस दौर से गुजर रहे हैं जहां पर आप कोई ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, चाहे वो आईवीएफ का ट्रीटमेंट हो जाए, चाहे किसी तरह का कोई मेडिकल ट्रीटमेंट जो कि फ्यूचर प्लानिंग के लिए हो, या फिर आप सभी प्रेग्नेंट हैं, तो मैं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। आज अनावश्यक चीज़ों में अपना समय व्यतीत ना करें, नहीं तो आपको परेशानी हो सकती है। इस तरह की योग बनते हैं। इसी के साथ साथ आज के दिन में ओवर थिंकिंग बिल्कुल पूरी तरह से अवॉइड करिएगा तो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा।
आज के दिन में क्योंकि देखिए सोमवार है, सप्ताह की शुरुआत है और सोमवार के साथ साथ ही स्ट्रगल काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल आपका हो सकता है, बहुत ज़्यादा पैनिक आप हो सकते हैं अगर आपने अपने शेड्यूल को बैलेंस नहीं किया तो। काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपके आसपास रहेंगी जिसे प्लान करके चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और इसी के साथ साथ आप सभी को थोड़ा सा शांत रहने की भी ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करना या बहुत ज़्यादा ओवर स्ट्रेस में लेकर के काम करना आज के दिन में आपको नुकसान देगा, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। इसी के साथ साथ आज के इस दिन में जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे ही रिलैक्स होता जाएगा और जैसे जैसे शाम आएगी आप अपने आप में थोड़ा सा ज़्यादा पॉजिटिव महसूस करेंगे। पैसों के लेन देन में थोड़ी सी सावधानी रखनी है। वर्क प्लेस पर कलीग्स के साथ अपने रिलेशनशिप को मेंटेन रख के चलिएगा, नहीं तो वहां पर आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी ज़रूर महसूस हो सकती है। इस तरह के योग बनते हैं। अपने से बड़ों का मान सम्मान बना के रखें और अपने से बड़ों का आदर सत्कार करते रहें तो आपके लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाएगा। और आज के दिन में आप सभी अपने आप को सेल्फ मोटिवेट करके रखिएगा तो भी आपको बड़े फायदे मिलते हुए नजर आएंगे। पुरानी यादों में या पुरानी चीज़ों में अपने आप को ना उलझाएं और किसी भी तरह की पुरानी चीज़ों में उलझ करके अपने आप को परेशान ना करें, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। सो इन सारी चीज़ों को बैलेंस करने के लिए कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आज आपको करनी है ये भी आप नोट कर लीजिए, जिससे कि आप सभी अपने समय को और ज़्यादा अच्छा बना पाएं। सबसे पहले किसी विशेष कार्य से अगर आज आप बाहर जाते हैं या कोई मीटिंग अटेंड करनी है तो व्हाइट कलर का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करिए। व्हाइट कलर अपने आसपास ज़रूर बना के रखें, व्हाइट एनवायरनमेंट में आप अपने आप को रखें तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। व्हाइट पहन करके भी जा सकते हैं, वो भी आपके लिए ठीक है। इसी के साथ साथ आज के दिन में कोशिश ये करें कि कच्चे दूध का टीका अपने माथे पर लगा दीजिए या जाने से पहले थोड़ा सा रॉ मिल्क आप पी लीजिए, उसके बाद थोड़ा सा पानी पी लीजिए और अपने घर से बाहर निकलें। आपके कामों की रुकावटें नहीं आएंगी और बड़े स्मूथ तरीके से आपके काम होते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ ओम नमः शिवाय का जाप करना आज आपको बड़ा फायदा देगा। और अगर के आसपास अगर कोई पीपल का वृक्ष है तो उसमें तांबे के लोटे में जल लेकर के पीपल में जल चढ़ा दीजिएगा और उसके बाद अपने काम को करने के लिए निकल जाइएगा, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज के दिन में कोशिश करिएगा कि जहां कहीं पर भी आप बैठ करके काम करें, आपका फेस जो रहे वो ईस्टर्न डायरेक्शन में रहे। इस डायरेक्शन को आप ज़्यादा फॉलो करें तो उससे आपके काम आसानी से बनेंगे एंड किसी तरह की कोई नकारात्मकता आपको देखने को नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं गोल्डन विश टाइम के बारे में। एक ऐसा समय जो आपके दिन को और ज़्यादा पॉजिटिव रखता है और आपको और ज़्यादा बैलेंस रखता है। आज गोल्डन विश टाइम में जो समय रहेगा ये रहेगा बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के एक बजकर पंद्रह मिनट का समय, दोपहर का समय। इस समय में आपको मौन धारण करके रखना है, माइंड को शांत रख करके चलना है, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। किसी तरह की कोई परेशानी आपको देखने को नहीं मिलेगी। उम्मीद करूंगा कि ये समय आपके लिए सबसे ज़्यादा शानदार रहे।
इंदौर में हमने अपना समय पूरा कर लिया है। यहाँ पर आज आखिरी दिन है, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तब तक शाम हो चुकी होगी और डेफिनेटली अब अपॉइंटमेंट का समय आपको नहीं मिल पाएगा। अब भोपाल में अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो मंडे और ट्यूसडे का समय आपके पास है। मंडे और ट्यूसडे में अगर आप अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो जल्दी से अपॉइंटमेंट बुक कर लीजिएगा ताकि मैं आपको सही समय दे पाऊँ और आपके साथ अच्छे से बात कर पाऊँ। अब बात करते हैं यहाँ पर कौन सा angelnumber और अफर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा जो आपको बड़ा फायदा दे सकता है। angelnumber की यहाँ पर बात करें तो आज के दिन में जो नंबर रहेगा आपका one four two two six, one four two two six, ये एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल नंबर यहाँ पर दिखाई देता है। आज जब आप इस नंबर को रिकॉल करते हैं तो मैं आपको कहूँगा कि आप इस नंबर को रिकॉल करते समय अपने मन को मजबूत करने की कोशिश ज़रूर करिएगा, अपने मन में हैप्पीनेस लाने की कोशिश ज़रूर करिएगा, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए, मंडे का जो हेक्टिक शेड्यूल रहेगा, काम का बर्डन जो रहेगा, इस angelnumber की मदद से थोड़ा सा काम कम होता हुआ नजर आएगा, चीज़ें थोड़ी सी आसान होते हुए नजर आएगी। आज के दिन में जो अफर्मेशन है ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। नोट कर लीजिएगा प्लीज़ आज का affirmation, I am in charge of my life. ये आपको बोलना है, I am in charge of my life, मतलब कि आप अपनी लाइफ के खुद इंचार्ज हैं, आपको पता है कि अपनी लाइफ को कैसे आगे ले जाना है, आपको पता है इस खराब समय को कैसे बैलेंस करना है और आपको पता है कि आप अपने आप को और बेहतर कैसे बना सकते हैं। तो डिपेंडेंसी क्रिएट नहीं करनी है आज के दिन में, अपने आप को मजबूत रखना है आज के दिन में और स्ट्रॉन्ग तरीके से अपने आप को आगे ले जाने की कोशिश करनी है। इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। अगर आपने डिपेंडेंसी क्रिएट करी, अगर आप थोड़ा सा भी कमजोर हुए तो आज का पूरा दिन आपका खराब होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि आज का दिन बैलेंस रखने का दिन है बिटवीन पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी। नेगेटिविटी का रेशो थोड़ा सा हाई है, पॉजिटिविटी का रेशो थोड़ा सा कम है, इसीलिए जितना जल्दी बैलेंस रखेंगे उतना ही ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स यहां पर देखने को मिल जाएंगे। उम्मीद करूंगा कि आज का ये दिन, सोमवार का ये दिन आपके जीवन में खुशियां लेकर के आए, आपके आने वाले सप्ताह को अच्छा बनाए और आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी ना देखने को मिले। उम्मीद करता हूं आप सभी परिवार के साथ इस दिन को एंजॉय करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।